Hello everyone, welcome to GK by Jyoti ma'am. Friends, आज की जो ये वीडियो, आज की इस वीडियो में हम हरियाणा की जो विधानसभा है उससे रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन बनते हैं और जो हमारी थ्योरी है उसको बिल्कुल डीप से पढ़ेंगे। सो आपसे उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर ज़रूर करना। और अगर आप किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, जैसे कि आपका टेलीग्राम हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप हो गया या फिर कोई फेसबुक पर पेज है, तो वहाँ पर इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके जो अदर स्टूडेंट हैं या फिर जो आपके अदर फ्रेंड है वो इस वीडियो से लाभ उठा सके। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बिल्कुल टाइम से पहुंच सके। तो आप सभी का ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए हम मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। इससे पहले मैंने हरियाणा की जो पॉलिटी है उससे रिलेटेड आपको दो वीडियो प्रोवाइड करवा दी हैं। आज ये हमारी थर्ड वीडियो है और मैं आपको जो हमारी हरियाणा की पॉलिटी है छः से सात वीडियो में पूरी कवर करवा दूँगी। तो चलिए हमारी जो वीडियो इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो हमारी विधानसभा है, विधानसभा को अनुच्छेद 170 के तहत राज्य में विधानसभा का गठन का वर्णन किया गया है। ठीक है, जो हमारी विधानसभा है यह किस अनुच्छेद के तहत आती है, तो ये हमारे अनुच्छेद 170 के तहत आती है। और हर जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था, कब हुआ था हमारे हरियाणा का गठन? हमारे हरियाणा का गठन हुआ था एक नवंबर 1966 को। उस समय जो हमारा हरियाणा था, हरियाणा में जो विधानसभा के सदस्य थे उनकी संख्या कितनी थी, तो वो हमारी 54 थी। ठीक है, लेकिन एट प्रेजेंट जो हमारे हरियाणा है, हरियाणा में जो विधानसभा के सदस्यों की संख्या है वो कितनी पढ़ते हैं हम, 90 पढ़ते हैं। ठीक है, तो मैं आपको ये डिटेल से पढ़ाऊंगी कि ये पहले 54 थी फिर ये 90 कैसे हुई। ठीक है, तो देखिए जब हमारा हरियाणा का गठन हुआ एक नवंबर 1966 को, तब हमारी कौन सी विधानसभा चल रही थी, हमारी फर्स्ट विधानसभा चल रही थी। उस समय जब हमारी फर्स्ट विधानसभा थी तो उस समय जो हमारे सदस्यों की संख्या थी इसमें कितनी थी, 54 थी। और इन 54 में से 10 ऐसे क्षेत्र थे जो कि आरक्षित थे, आरक्षित से यानी कि रिजर्व थे। ठीक है, और फिर हमारा क्या होता है, एक वर्ष बाद उन्नीस सौ सड़सठ में क्या होता है, सेकंड हमारी विधानसभा चलती है। तो सेकंड विधानसभा में जो सदस्यों की संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी जाती है, 81 कर दी जाती है। और इन 81 में से जो हमारे आरक्षित क्षेत्र थे वो कितने थे, 15 थे। ठीक है, लेकिन एट प्रेजेंट हमारे हरियाणा में जो हमारे विधानसभा के सदस्यों की संख्या है कितनी है, 90 है। तो ये 90 बढ़ाकर कब की गई थी, तो ये है ना 1977 में की गई थी। उस समय हमारी पांचवी विधानसभा चल रही थी। और एट प्रेजेंट हमारे हरियाणा में कितने आरक्षित क्षेत्र है, 17 आरक्षित क्षेत्र हैं। ठीक है, अब देखिए आपको ध्यान रखना है, देखिए ये मान के चलिए ये पूरा क्या है हमारा पंजाब है। ठीक है, इस पंजाब में से हमें हरियाणा को कितना मिला है, आपने पढ़ा होगा जो हमारे हरियाणा का क्षेत्रफल है वो कितना है, 44,212 वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, तो ये हमारे हरियाणा का क्षेत्रफल है 44,212 वर्ग किलोमीटर। और जो हमारा पंजाब है, पंजाब का कितना रह गया था उस टाइम में देने के बाद, तो 50,362 रह गया था। ठीक है, तो टोटल जो सीट थी वो कितनी थी, जब 1962 से लेकर 1967 तक जो हमारी पंजाब विधानसभा चल रही थी, उसमें जो विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी थी? 154 थी। लेकिन जब हमारा हरियाणा पंजाब से अलग कर दिया गया एक नवंबर 1966 को, उसमें क्या होता है, जो चौवन सीटें होती हैं वो हरियाणा के हिस्से में आ जाती है और जो दस सौ सीटें होती हैं वो किसके हिस्से में चली जाती हैं? पंजाब के हिस्से में चली जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको पढ़ाया कि जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ उसमें हमारे हरियाणा में कितनी विधानसभा की सदस्य संख्या थी, तो वो 54 थी, ठीक है। और उनमें से आरक्षित कितनी थी हमारी? 10 थी, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। ये हमारी कुछ बेसिक सी बातें थी। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। अब जो भी हमारी विधानसभा हुई है, पहली दूसरी जो भी हुई है, उनको हम बिल्कुल डिटेल से पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारी पहली विधानसभा आपको पता है कब हुई थी, इसका गठन किया गया था एक नवंबर 1966 को। इसकी प्रथम बैठक हुई थी 6 दिसंबर 1966 को और इसके प्रथम स्पीकर या फिर विधानसभा अध्यक्ष जो थे वो थे हमारी श्रीमती छन्नो देवी जी, ठीक है। और इनका जो कार्यकाल रहा था छन्नो देवी जी का, इनका रहा था कार्यकाल, ये रहे थे 6 दिसंबर 1966 से 28 फरवरी 1967 तक ये रहे थे, ठीक है। और जगाधरी यमुनानगर से ये एमएलए चुने गए थे और एमएलए को हिंदी में क्या बोला जाता है? विधायक बोला जाता है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और जब हमारे हरियाणा की पहली विधानसभा चल रही थी, इसमें सदस्यों की जो संख्या थी वो 54 थी और इन 54 में से 10 ऐसे क्षेत्र थे जो कि आरक्षित थे, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और ये भी आपको ध्यान रख लेना है जो हमारी श्रीमती छन्नो देवी जी हैं, ये भारत में किसी भी राज्य की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष रही हैं, ठीक है। और हरियाणा के स्पीकर बनने से पहले छन्नो देवी 1962 से लेकर 31 अक्टूबर 1966 तक पंजाब विधानसभा में डिप्टी स्पीकर भी रह चुकी थी, ठीक है। तो ये इनको ही हमने जो है विधायक क्यों बनाया था, तो हम हमने इनको विधायक इसलिए बनाया था क्योंकि जो हमारी जब हमारा हरियाणा पंजाब में था तो जब ये छन्नो देवी जी थी, ये पंजाब विधानसभा थी जो उसमें क्या रह चुकी थी, हमारी डिप्टी स्पीकर रह चुकी थी, ठीक है। तो इसलिए हमने इसको क्या बना दिया था, इनको एमएलए बना दिया था, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। ये हमारी पहली विधानसभा कवर हो गई है। अब देखिए हम सेकंड विधानसभा है उसकी ओर बढ़ते हैं और वो देखते हैं। देखिए फिर होती है हमारी सेकंड विधानसभा। सेकंड विधानसभा कब से कब तक चलती है, हमारी चलती है सत्रह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ तक चलती है, ठीक है। इसके जो स्पीकर थे या फिर जो इसके अध्यक्ष थे वो थे श्रीचंद व मनफूल सिंह, ठीक है। इसमें सदस्यों की संख्या कितनी कर दी गई थी, बढ़ाकर 54 से बढ़ाकर 81 कर दी गई थी। और इन 81 में से जो आरक्षित क्षेत्र थे वो कितने थे हमारे, 15 थे, ठीक है। और प्रदेश में प्रथम निर्वाचित विधानसभा थी, ठीक है। ये आपको ध्यान रख लेना है। प्रदेश में प्रथम निर्वाचित विधानसभा कौन सी थी, हमारी सेकंड थी। लेकिन जो हमारी पहली थी, पहली में तो सीधे वहाँ से उठा के जो पंजाब वाली विधानसभा में थी वहाँ से कुछ को उठा के सीधा यहाँ हरियाणा वाले में डाल दिया गया था, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। उनको को, कोई इलेक्शन नहीं करवाए गए थे उनके लिए, ठीक है, उनको बस मनोनीत किया गया था। लेकिन जो हमारी सेकंड विधानसभा है इसमें क्या हुआ था, निर्वाचन हुआ था, यानी कि इलेक्शन हुए थे, ठीक है। देखिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारी पाँचवीं विधानसभा को हम पढ़ते हैं। जो हमारी पाँचवीं विधानसभा है यह नाइनटीन सेवेंटी सेवन से नाइनटीन एटी एट एट्टी टू तक रही थी, ठीक है। इसमें जो सदस्यों की संख्या बढ़ाकर कितनी कर दी गई थी, नब्बे कर दी गई थी। और इसमें जो आरक्षित क्षेत्र हैं वो कितने हैं, सत्रह हैं, ठीक है। और ये जो नब्बे सीटें हैं कब तक रहेंगी, तो ये जो नब्बे सीटें हैं ये वर्ष दो हज़ार छब्बीस तक रहेंगी, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। जो हमारी फिफ्थ विधानसभा चल रही थी उस समय जो हमारे तत्कालीन मुख्यमंत्री थे वो कौन थे, हमारे चौधरी देवीलाल जी थे। और सुषमा स्वराज सबसे कम उम्र में कैबिनेट मंत्री बनने वाली महिला थी, मात्र 25 वर्ष की आयु में जो हमारी सुषमा स्वराज जी हैं जिनका निधन हो चुका है, ये क्या थे, सबसे कम उम्र के कैबिनेट मंत्री बनने वाली महिला थी, ठीक है। अब हम देखें जो हमारी चौदहवीं विधानसभा चल रही है इसके बारे में बिल्कुल डिटेल से जानते हैं। देखिए जो हमारी चौदहवीं विधानसभा है ये कब से चल रही है, 28 अक्टूबर 2019 से चल रही है, ठीक है। और इसके जो चुनाव हुए थे वो चुनाव हुए थे 21 अक्टूबर 2019 को। इसका जो रिजल्ट आया था, रिजल्ट आया था 24 अक्टूबर 2019 को। और चौदहवीं विधानसभा में कुल प्रत्याशियों की संख्या कितनी थी, डबल वन सिक्स नाइन थी, ठीक है। और सरकार बनी थी किस किस की, आपको पता है कि सरकार किस किस की बनी थी, बीजेपी की बनी थी और जेजेपी की बनी थी और अन्य पार्टी भी इसमें इंक्लूड हुई थी, ठीक है। तो ये तीन पार्टियों से मिलकर जो है सरकार बनी थी, ठीक है। तो टोटल देखिए नब्बे सीटें होती हैं, तो बीजेपी के हिस्से में आई थी चालीस सीटें, आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के हिस्से में आई थी थर्टी फर्स्ट सीट, ठीक है, इकतीस सीटें। और जो हमारी जेजेपी है इसमें आई थी दस सीटें, और जो हमारी I N L D है इसमें आई थी एक सीट, जो हमारी हलोपा है इसमें आई थी एक सीट, और जो हमारी अन्य है इसको मिली थी सात सीटें, ठीक है। तो जो ये हमारा बीजेपी वाला है और जो हमारा ये जेजेपी वाला है और जो ये हमारी अन्य वाली है, इन तीनों ने मिलकर क्या किया था, गठबंधन कर लिया था। और गठबंधन करने के बाद क्या हो गया था, जो हमारी चौदहवीं विधानसभा में किसकी पार्टी बन गई थी, बीजेपी, जेजेपी और अन्य की पार्टी बन गई थी, ठीक है। तो ये टोटल हमारी नब्बे सीटें हो जाती है, आप काउंट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। जो ये जब ये सीटें बन जाती हैं तो क्या होता है, मुख्यमंत्री पद की शपथ कब ली जाती है, कब ली गई थी, तो ये ली गई थी सत्ताईस अक्टूबर 2019 को। तो किसने ली थी, आपने पता है हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है, तो हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जी, ठीक है। और इनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो करनाल है। और ये डिप्टी सीएम कौन है इस एट प्रेजेंट हमारे, तो हमारे डिप्टी सीएम है मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री कौन है हमारे, तो ये दुष्यंत चौटाला है, ये सिक्स्थ डिप्टी कमिश्नर हैं, ठीक है। इनसे पहले हमारे पांच और रह चुके हैं। आगे की वीडियो में मैं आपको जो हमारे जब मैं आपको मुख्यमंत्री का टॉपिक करवाऊंगी वहीं पर आपको उप मुख्यमंत्री भी करवा दूंगी, ठीक है। तो अब जो हमारा इनका जो जो ये हमारे दुष्यंत चौटाला जी हैं, इनका जो विधानसभा क्षेत्र है वो क्या कौन सा है हमारा उचाना है। लेकिन जो हमारे श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जी हैं, इनका जो विधानसभा क्षेत्र है कौन सा, वो हमारा करनाल है, ठीक है। तो इसकी जो हमारी चौदहवीं विधानसभा थी, इसकी जो प्रथम बैठक है वो कब हुई थी, तो ये हुई थी चार नवंबर दो हज़ार उन्नीस को। इसके जो वर्तमान स्पीकर हैं या फिर जो अध्यक्ष हैं वो है ज्ञानचंद गुप्ता जी, जो कि पंचकुला से हैं। और वर्तमान में इसके जो डिप्टी स्पीकर है वो हमारे रणबीर गंगवा जी हैं। वो विधानसभा क्षेत्र कौन सा है इनका, तो नलवा हिसार है, ठीक है। और इस जो हमारी चौदहवीं विधानसभा है इसमें जो महिला विधायकों की संख्या संख्या है वो कितनी है, नौ है, ठीक है। और प्रोटेम स्पीकर क्या होता है, नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है इसकी, ठीक है। तो जो हमारे प्रोटेम स्पीकर हैं ये कौन है, हमारे रघुवीर सिंह काद्यान है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, जो हमारी विधानसभा इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट है उनको जान लेते हैं। देखिए अगर आपसे पूछ लिया जाए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, तो आपको ध्यान रख लेना है। हरियाणा में सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा है हमारा, तो ये धाम दामन है जो कि पंचकुला में है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा विधानसभा क्षेत्रों की संख्या वाला जिला कौन सा हमारा, हिसार है, जहाँ पर सात जो है विधानसभा क्षेत्र हैं, जैसे कि हमारा खुद हिसार हो गया, उकलाना, जो उकलाना है ये हिसार की रिजर्व सीट है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा बरवाला, नेक्स्ट नारनौंद। देखिए एक होता है हमारा नारनौंद और एक होता है हमारा नारनौल। जो हमारा नारनौल है वो कहाँ पर है, हमारा महेंद्रगढ़ में है, लेकिन जो हमारा नारनौंद है वो कहाँ पर है, हमारा हिसार में है, ठीक है। एक हमारा हांसी है, एक हमारा आदमपुर है और एक हमारा नलवा है। तो ये सबसे ज़्यादा जो विधानसभा क्षेत्र है वो कहाँ पर है, हिसार में है। और ये कौन कितने हैं, सात हैं। तो ये मैंने वो नाम बताए हैं जो सात हैं, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। जो दूसरा सबसे ज़्यादा दूसरा सबसे ज़्यादा विधानसभा क्षेत्रों की संख्या वाला जिला कौन सा है हमारा, तो ये दो हैं, एक तो हमारा फरीदाबाद है और एक हमारा सोनीपत है। इनमें कितने कितने क्षेत्र हैं, तो इनमें छः हैं। देखिए सबसे पहले हम फरीदाबाद के देख लेते हैं, एक हमारा फरीदाबाद हो गया, सेकंड बड़ बड़खल, जो हमारा थर्ड है वो फरीदाबाद एनटीआई, फोर्थ हमारा तिगांव और फिफ्थ हमारा बल्लभगढ़ और सिक्स्थ हमारा पर्थला, ठीक है। जो हमारा सोनीपत है, सोनीपत में हो गया सोनीपत, खरखोदा, खरखोदा जो है हमारी रिजर्व सीट है, ठीक है, सोनीपत की। गोहाना, बड़ौदा, बड़ौदा में आपको पता होगा हमारे उपचुनाव हुए हैं और वो कौन से नंबर के हुए हैं, पैंतीसवें नंबर के उपचुनाव हुए हैं। और यहाँ से किसकी जीत हुई है, तो यहाँ पर I N C यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की पार्टी की जीत हुई है। और भालू नाम का कोई इंदुराज नरवाल है कोई, उसको उर्फ काल भालू बोला जाता है, उनकी यहाँ पर विजय हुई है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है राई, राई के बाद जो है वो है गन्नौर, ठीक है। तो ये हमारे फरीदाबाद के थे इस साइड, और जो इस साइड है ये हमारे सोनीपत के हैं, ठीक है, विधानसभा क्षेत्र। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। अगर हमने सबसे ज़्यादा की बात किया तो अब हम सबसे कम की बात करते हैं। तो सबसे कम विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कहाँ पर है, तो ये हमारे दो जिलों में है, एक हमारे पंचकुला में है और एक हमारे दादरी में है। इन दोनों में दो हैं। तो पंचकुला में एक तो हमारा खुद पंचकुला हो, हो गया और एक हमारा कालका, और इसी तरह से जो हमारा दादरी है, एक हमारा दादरी हो गया और एक हमारा बाढड़ा हो गया, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है वो भी आपको कवर करते हुए चलने हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष या फिर स्पीकर कौन थे, तो ये हमारी थी श्रीमती सन्नो देवी जी, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रदेश के दूसरे तथा प्रथम पुरुष विधानसभा अध्यक्ष कौन थे, तो ये हमारे राव वीरेंद्र सिंह थे। हरियाणा में सबसे कम कार्यकाल वाले स्पीकर थे ये, ठीक है। तो इनका जो कार्यकाल था वो भी आप ध्यान रख लेना, सात मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर तेईस मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक का इनका कार्यकाल था, ठीक है। हरियाणा में सबसे लंबे समय तक कार्यकाल वाले स्पीकर कौन थे? हमारे तारा सिंह थे। और सबसे अधिक बार स्पीकर बनने वाले व्यक्ति कौन थे? हरमेंद्र सिंह चड्ढा थे, जो कि तीन बार बने थे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा सबसे अधिक महिला विधायकों की संख्या वाली विधानसभा कौन सी थी हमारी? ये तेरहवीं विधानसभा थी और इसमें तेरह ही महिला विधायक थी, ठीक है। ये आपको याद रखने में इजी हो जाएगा, तेरह प्लस तेरह, ठीक है। तेरह तेरह का आंकड़ा आप ध्यान रख लेना, तेरहवीं ही विधानसभा थी और तेरह ही महिला विधायक थी। ये कब से कब तक रही थी? ये दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस तक रही थी, ठीक है। अब हमारी कौन सी विधानसभा चल रही है? चौदहवीं चल रही है, ठीक है। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ी विधानसभा सीट हमारी लोहारू है। ये यहाँ से ना जो भी मैं आपको बताऊंगी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, तो आपको अच्छे से कवर अप करते हुए चलने हैं। देखिए अगर आपसे पूछ लिया जाए कि क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ी विधानसभा सीट कौन सी है, तब तो हमारा आंसर हो जाएगा लोहारू। लेकिन अगर आपसे क्षेत्रफल के आधार पर छोटी विधानसभा सीट पूछ लिया जाए तब हमारा आंसर हो जाएगा बल्लभगढ़, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको ध्यान रख लेने हैं। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट है शहरी मतदाताओं के आधार पर सबसे बड़ी विधानसभा सीट तो हमारी फरीदाबाद हो जाएगा। और शहरी मतदाताओं के आधार पर सबसे छोटी विधानसभा सीट तो हमारा आंसर पंचकुला हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ग्रामीण मतदाताओं के आधार पर सबसे छोटी विधानसभा सीट हमारा नारनौल हो जाएगा। और नारनौल कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ में है। लेकिन जो हमारा नारनौंद है वो कहाँ पर है? हमारा हिसार में है, ठीक है। ग्रामीण मतदाताओं के आधार पर सबसे बड़ी विधानसभा सीट जो है हमारी बादशाहपुर है, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट है चौदहवीं विधानसभा में सदन के नेता, तो ये कौन थे? हमारे मनोहर लाल खट्टर जी थे, ठीक है। और विपक्ष के नेता कौन है? हमारे भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, जो कि गढ़ी सांपला किलोई से हैं, विधायक हैं, ठीक है। चौदहवीं विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी जीत दर्ज करने वाले विधायक कौन है? तो ये हमारे हुड्डा जी हैं, जो कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, ठीक है। दूसरी सबसे बड़ी जीत दर्ज करने वाले कौन है? तो ये हैं देवेंद्र सिंह बबली, जो कि टोहाना से विधायक है। और सबसे छोटी जीत दर्ज करने वाले कौन है? तो ये हमारे हैं गोपाल कांडा, ठीक है। और ये सिरसा से विधायक हैं, इनको सिर्फ छः सौ दो वोटों से जीत मिली है, ठीक है। तो ये सबसे कम या फिर सबसे छोटी जीत दर्ज करने वाले हैं, ठीक है। तो अब हम देखिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा हरियाणा है, मैंने आपको बताया कि हमारे हरियाणा में सत्रह आरक्षित सीटें हैं। तो अब हम उन सत्रह आरक्षित सीटों को देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले ना आपको ध्यान रख लेना है, देखिए, सबसे फर्स्ट है हमारी कालावली जो कि हमारे सिरसा में है, रतिया हमारे फतेहाबाद में है, उकलाना हमारी हिसार में है, जो हमारा जींद है, जींद का जो विधानसभा आरक्षित सीट है वो हमारी नरवाला है, जो हमारा कैथल है, कैथल की जो आरक्षित सीट है वो गुलाचिका है, कुरुक्षेत्र की शाहबाद है और अम्बाला की मुलाना है, यमुनानगर की साढौरा है, करनाल की नीलोखेड़ी है, पानीपत की इसराना है, सोनीपत खरखोदा, रोहतक की कलानौर, ठीक है, और हमारा जो है झज्जर की झज्जर झज्जर भी खुद एक आरक्षित क्षेत्र है, ठीक है, या आरक्षित सीट है। और ये आपको ध्यान रख लेना, हरियाणा का एकमात्र ऐसा जिला है जिसके नाम पर खुद रिजर्व सीट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। और जो हमारा गुरुग्राम है, गुरुग्राम की जो पटो पटौदी है वो हमारी आरक्षित है, ठीक है। जो पलवल है, पलवल का होडल आरक्षित है, रेवाड़ी की बावल आरक्षित है और भिवानी की भवानी खेड़ा आरक्षित है, ठीक है। तो ये हमारे टोटल कितने जिले हो गए, सत्रह जिले हो गए। इन सत्रह जिलों में क्या है, हमारी आरक्षित सीटें हैं। लेकिन जो हमारा हरियाणा है, हमारे हरियाणा में कितनी, हमारे हरियाणा में कितने ज़िले हैं, तो हमारे हरियाणा में टोटल बाईस ज़िले हैं। अगर हम सत्रह में से सत्रह में अगर हम पाँच और ऐड कर देते हैं तो कितना बन जाता है हमारा, बाईस बन जाता है, ठीक है। तो जो हमारे पाँच ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर कोई भी रिजर्व सीट नहीं है, तो अब हम उनको देखते हैं। तो जो एक हमारा फरीदाबाद है, फरीदाबाद में कोई भी रिजर्व सीट नहीं है। सेकंड हमारा नूह यानी कि मेवात, जो मेवात है, मेवात का नाम 2016 में बदल कर नूह रख दिया गया है श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा, ठीक है। और जो हमारी थर्ड है जो जिला है वो हमारा महेंद्रगढ़ है। जो हमारा फोर्थ जिला है वो हमारा चरखी दादरी है और जो हमारा फिफ्थ जिला है वो हमारा पंचकुला है, ठीक है। तो इन पांच जिलों में रिजर्व सीट नहीं है, लेकिन जो मैंने अभी आपको सत्रह जिले बताए यहाँ पर आरक्षित सीट है। और इन सत्रह जिलों में से झज्जर एकमात्र ऐसा जिला है जिसके खुद के नाम पर क्या है, रिजर्व सीट है, ठीक है। तो ये हमारी विधानसभा से रिलेटेड वीडियो थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर कर देना। और अगर आप किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हुए हैं जैसे कि टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर या फिर फेसबुक पर, तो वीडियो को वहां पर शेयर ज़रूर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक जो भी न्यू वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास बिल्कुल टाइम से पहुँच सके। थैंक यू, धन्यवाद, आपने अपना टाइम दिया।